प्रोग्रेम दो रहा में आप सबको खुशाम दीद। हमेशा की तरह मुस्कुराते हुए बहुत यच्छे मूड में हमारे सब प्रोफेसर साब मौजूद हैं प्रोफेसर एमेन्वल मुम्तास साब आपको प्रोग्राम पे खुशाम दीद। हमारे साथ ओडियन्स मौजूद हैं और नाजरीन आज की प्रोग्राम की एक खास बात ये है कि आज का प्रोग्राम बेस करता है आपके अपने दिये हुए टॉपिक पे तैंक यू वरी मच नाजरीन के आपने हमें अपना फीड़बैक दिया और साथ ही साथ हमने आपके दिये हुए टॉपिक में से ही आज का टॉपिक चूज किया है और आज हम बात करेंगे ड्रग एडिक्शन पे पाकिस्तान में बढ़ते हुए नशे के रोजान पे यूएन के एस्टिमेशन के मताबिक तकरीबन 8.9 मिलियन लोग इस वक्त पाकिस्तान में नशे की लानत का शिकार है तकरीबन 40,000 लोग हर साल बढ़ रहे हैं इस तेजी के साथ नशे की आदद जो है वो लोगों में बढ़ रही है और तकरीबन 700 लोग हर रोज ड्रग-related complications की वज़ा से मौत का शिकार हो रहे हैं आज हम बात करेंगे नशे पे, नशे की लानत पे और नशा क्या है और नाज़ी चुके ये topic आप लोगों ने दिया है और हमारे साथ मौजूद है हमारी audience तो हम अपने प्रोग्राम का आगाज भी करेंगे अपने audience से question लेके मेरा नाव मर्यम रियाज है और मैं सैंट जॉन्स AIR Pichards से तालुक रखती हूँ मेरा आज को सवाल ये है कि नशाबाजी क्या होती है और इसकी इपिदा कैसे होती है जो हम तारीख के औराक जब पुलटना शुरू करें तो हमें पता चलता है कि हजरत नू के तुफान के बाद जब हजरत नू की सिर्फ फैमिली बच गई तो फिर कष्टी में से बाहर आने के बाद जब हजरत नू ने खेती बाड़ी शुरू की तो फिर आपने अंगूर के दरखत लगाए और उन अंगूरों को जब वो खाने लगे उनको निचोडने लगे उसका जूस निकालने लगे उसका रस निकालने लगे उस रस को पीने से उन पर एक खास गनूदगी तारी हुआ करती थी और उस गनूदगी का नाम फिर बाद में नशा रखा गया मजीद तफसील इसकी और भी है लेकन उसको यहां प्रोग्राम के हवाले से हम कोट नहीं कर सकते लेकन जो अब्तदाई तर पर हमें मालूम होता है वो यही है कि वो जो अंगूरों का रस जिसको बाद में वाइन इंग्लिश में नाम दिया गया उसको फिर जब पीना शुरू किया तो वो एक नशे की हालत तारी होती थी तारीख में हम यह भी पढ़ते हैं कि पुराना नाम जो मसोपतामिया था जो मौजूदा इराक का मुल्क है वहां के लोगों ने भी इसी तरह अंगूरों के रस के साथ ज़्यादा उसको पीने में नशे की हालत में आना शुरू हुआ था युनान की जो तारीख है जो इसकी हम हिस्टरी पढ़ते हैं तो उनका एक दियोता का नाम था जिसका नाम था डायोनिसस ये एक दियोता का नाम था ये उनकी माइथालोजी है और वो कहते हैं कि नशे जो शुरू किया वो इस दियोता ने शुरू किया था इनसान अपनी खुराक के लिए जो भी चीज़े खाता है वो उसको एक तरह से नॉमल हालत में रखती है और उसके जिसम के बढ़ने में वो जो गिजा है उसके हल्प करती है जो गुदरती अश्या जो इनसान की खुराक बनती है और जो उसके जिसम और दमाग के बढ़ने में उसके हल्प करती है ऐसे ही कुछ चीज़े कुदरती तोर पर बजाते खुद उग पड़ी और इनसान ने जब उनको भी खाना शुरू किया तो वो उन पर एक खास किसम की कैफिये तारी हो जाती थी और गोया कि वो नशे की हालत में हो जाती है भंक का दरख्त या पवदा कोई बोता नहीं है वो खुद वो खुद ही उगाता है और आप हमारे दो आबा रचना के एरिया में जाएं यह वो टर्म मैंने इस्तिमाल किया जो हमारे हाँ ही इस्तिमाल होती है दो दरियाओं के बीच में उसे रचना के नहीं गजाती है कि बाद अगद गोर्मन इसे खुद जलाना पड़ता है जोग उसको खुद ही काटके अपने साथ अपने सामान में डाल के लेक आ आते हैं कराची तक आ जाती है और फिर उसको मिक्स करके और उसका फिर जूस बनाते हैं और बांक के तोर पर उसको इसको इस्तिमाल करते हैं तो जब कुदरती तोर पर और जड़ी बूटियां हो गई और निसान ने अपनी खौराक के अलावा उन चीज़ों को भी इस्तिमाल करना शुरू किया तो वो उस पर एक जो खास कैफियत तारी हो जाती थे थे ना उसमें वो कुछ लज़त महसूस करता था उसमें कुछ वो रहत महसूस करता था तो वो गोया है कि फिर बाद आजाओं लोगों नो इसको रेगलर बेस पे लेना शुरू कर दिया और यूं फिर नशा एक तरह से नशा की बतदा हो गए और फिर बाद जाओं कही और चीज़ें उसी में से बाकाइदा बोना शुरू कर दिया है लोगों ने इसकी खेती बाड़ी शुरू कर दी ऐफगानस्तान के कुछ एलाकों में पिशावर के उपर वाले पहाड़ी लाकों में खेती बाड़ी अफियून की ओपिय hypertी बाड़ी हम जЕसे कहते हैं अफियून की बाकाइदा क्षेती बाड़ी की जाती है और अमरीकी हकोमत ने और हमारी मकामी पाकिस्तानी गोवर्मेंट ने उन लोगों को बहुत सारी सिजेशन दी बहुत सारे पैसा देने की कोशिश की है कि जी आप ये ना करें को और कारोबार शुरू कर लें लेकिन लोग बाद नहीं आए वो आज भी उसको खेती बाड़ी के तौर पर फसल के तौर पर अफियून को बहुते हैं और पर उस अफियून में से फिर बाद में हीरून केमिकल्स में लाके तियार होती है हीरो तियार होता है और उसकी और कई किसमें हैं जो सिर्फ उस एक फसल की वज़यसे जो कि वहां के मकामी लोग कहते हैं हम तो फसल बोते हैं तो वहां से फिर ये शुरू हुए और आप पूरी दुनिया में इस कदर उस अफ्यून ने एक कहर मचा रखा है कि दुनिया की हर गौर्वर्मन्ट महताथ हो गई है कि किसी तरह हम अपने उलाद को इस से बचा सकें बहुत वजाहत की आपने थैंक यू वेरी मच्च मैं बहुत ज़्यादा दुखी हो रही थी जब मैंने ये काफी सारी रीसर्च पढ़ी फैक्स पढ़े और जब मैंने ये पढ़ा कि साथ सो लोग एक दिन में ड्रग की मुक्तलिफ एक्साम और कॉम्प्लिकेशन की वज़ा से मौत की मुँ में चले जाते हैं इस से पहले मेरा ख्याल ये था कि शायद जब कोई बड़ा डिप्रेशन में होता है या कोई बहुत दुखी होता है या कोई सानिया गुजरा या मतलब वो खुश ना होगा तो शायद उस वक्त वो नशे की आदत में या हलत में या उसको आदत पड़ती है किसी गलत चीज़ की जो आपकी बॉड़ी के लिए सही नहीं है जो आपके आस पास के लोगों के लिए ठीक नहीं है क्योंकि नशे की हालत में आप बहुत सी चीज़े ऐसे करती है जो शायद ना मुनासिब होती है या शायद आप खुद ही होश में नहीं है और आप बोल जाते हैं या कर गुजरते हैं और बाद में आपको समझ में आती है कि आपने क्या किया Physically भी, Medically भी आपके लिए यह सब बुरा है नशे को हम लानत कहते हैं नशे की लानत है अभी इसी Research में मैं पढ़ रही थी Unfortunately और नाज़ीन बहुत दुख के साथ मैं आपके साथ यह Share करने जा रही है कि इससे पहले मेरा यह ख्याल जरूर था कि शायद किसी वजह से होता है लेकिन unfortunately अभी जो latest survey हुआ है Schools का, Colleges का, Educational Institutions का उससे यह पता चलता है कि एक huge number of students वो involved हैं drug addiction में drugs को use करने में और जितने specially जादा modern है उनके फरक uses of drugs है किसमें फरक फरक है और महंगा नशा कर रहे है और जो थोड़े below the line है उनके भी नशे की wide range है wide range है वो अपनी capacity में अपना खतनाग तरीके का वो नशा इस्तमाल कर रहे है मुझे बहुत personally इस बात पर दुख हुआ क्योंकि मैंने इस से ये देखा है कि youth बहुत जादा involved है नशे में हमारे बच्चे हमारी जो future generation है जो हमारे कौम के मैमार है जो हमारे कलीसिया के मैमार है जिन पे हमारा future depend करता है उसमें से तकरीबन 78% already addicted हैं फरक फरक किसम की drugs की तो इस पे आप कोई वजाहत करेंगे कोई रोश्री डालेंगे कि ये क्या है क्यों specially youth ही involved है और क्या सिरफ वाके youth ही ज्यादा involved है नशा शुरू करने की कही वजूहात हैं उनमें से एक दो को तो आपने भी point out कर दिया कि जब इनसान birth, depression के हालत में होता है तो इनसान उसको face नहीं कर सकता mentally, physically उससे निकलना चाता है उस सूरतेहाल से भागना चाता है निकलना चाता है तो किसी ऐसी चीज़ का सहारा डूंडता है जो उसको उस depression से निकाले तो फिर drug seller जो हैं वो तो इतने हैं गली-गली महले-महले फिर रहे हैं वो ऐसे लोगों के तलाश में रहते हैं वो भी बड़े expert होते हैं face reading उनकी बड़ी शानदार होती है वो face reading से ही पहचान जाते हैं कि ये बंदा परिशान है खुद बात उससे शुरू करते हैं और उससे हाल पूछते हैं और फिर उसको इस लाइम पर लगां या आप इसमें से बाहर आ सकते हैं आपको सिर्फ इतने पैसे की एक medicine देता हूँ आपको तो medicine को लेते हैं और फिर जब वो अपने होश वावास में नहीं रहते हैं तो गंटा डेड़ गंटा इसमें जब गुजर जाता है जब वो आँख खुलती है फिर नॉर्मल हालत में आते हैं तो करते हैं या या यह तो बहुत अच्छा था कम अज़ कम डेड़ दो गंटे के लिए तुम्हें तो बाहर रहा नौजवान जिनका आप हवाला दे रही है मैं भी आपके साथ शामल हूँगा यह कहने में कि अनफाचुनेटले हमारी यूनिवरस्टी तक ये लोग पहुँच गए है टेलिवीजिन ने पाकिस्तान के टेलिवीजिन ने पाकिस्तान के प्रिंट मीडिया ने तो इसको बहुत हाइलाइट किया था इसलामाबाद की काईदे आजम यूनिवरस्टी की बाकाईदा उन्होंने वीडियो दिखाएं टीवी पे दिखाएं कि किस तरह नौजवानों तक लोग पहुँचते थे एक दो प्रोफेसर पकड़े गए थोड़े थोड़े पैसों के आप इतना इतना करें तो वो भी उसमें हो गये और एक बहुत दुक़्ी बात ये रही कि बच्चियों की तादाद भी बहुत जादा निए लड़कियों की भी और इसमें शुरू करने वाले एक्टियू जो यह ना बड़े लोग जिनके पास पैसा बे इंतहा है वहां से एक्टियू इसको इबतिदा होती है ग्रीब गुरुबा तो बाद में शामल होते हैं पर इब चीज समझने में भी ज्यादा दिक्कत नहीं होती है उनको समझाना भी आसान हो जाता है जब यूनिवर्स्टी लेवल तक पहुंच जाए ये बात तो फिर तो मेरा खैल है कि सिर्फ गौर्वर्मन कोई नहीं फिर तो अवाम को भी माँ बाप को भी एक तरह से उठकड़े ह होना चाहिए उनकी आँखे कान खुल जाने चाहिए कि मेरा बेटा वहां पढ़ता है मेरी बेटी वहां पढ़ती है ये किस सूर्थ हाल से हमारे जो हमारा मुस्तक्बिल है जिन पर हमारी उमीदें लगी हुई है तो उस पर संजीदगी से उसको पूछना घरा आए वापस तो पूछना बहुत जरूरी है इसको सीरिस ले लेने की जरूरत है ये जिस भी नाजरीन में से जिसने भी ये स्वाल हमें बेज़ा है ये टौपिक बेज़ा है मैं कहता हूं कि वह अच्छी बात है बुसने बेज़ा है हमें भी इसको संजीदगी से लेना चाहिए और जो नाजरीन हैं वो भी इसको सिंजीद की से लें। इसको सिर्फ प्रोग्राम की खाते देखती न रहें। इसको बिल्कुल अमली शेकल में लाएंगे। तो फिर हम पाकिस्तानी जो अपनी यूथ है उनको बचा सके। यूथ क्यों शकार होती है। चुए यूथ ही शकार हो सकत जबाती तोर पर इतने इमोशनल और सेंटिमेंट के साथ बहरे होते हैं कि उनको को तो कोई भी चीज़ आए cuma रहा हैं की पैस्तो́ में यूथ है। इसलिए यूथ पता है क्या असानी से शकार हो जाते हैं this ब NEW्मूह यूथ पे नजर रखना, जहां माबाप का फर्द है, वहां तालिमी अदारों का भी बड़ा फर्द बनते हैं, कि जब ये चीजें एक जमाना था, बहुत पहले की बात है, कराची उनिवस्टी में ये हुआ था, जब बहुत सारी किलिंग होने शुरू ही, तो जो कराची उनि का रह गए थे, तो आप देखिए, ड्रग लेना सिरु ये नहीं कि इनसान के जिस्मानी नुकसान होता है, जिजबाती नुकसान बहुत होता है, फिर वो शूटिंग करते हैं, फिर वो किल करते हैं, बरदास्त नहीं होते हैं, लड़ाई जगड़े पर फॉर नामादा हो ज है कि हम इसको बता और चालेंज एक्सेप्ट करें, और इस पर जितने और मजीद प्रोग्राम भी आसकते हैं, क्योंकि इस पर बहुत वाज़े तालीम देने की ज़रूरत है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि मेरा ख्याल है, सबसे ज़्यादा इस पर अवेरनेस होनी चा है, और वो जान बूच के किसी के सामने सिगरेट इसलिए लगाएंगे कि बताएंगे कि हम भी सिगरेट पीते हैं, और इसको डिसकरिज नहीं किया जाता, फैमिलीज में, या जो उनके आसपास लोग हैं, तो मेरा ख्याल है कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि हमें भी और पाइस भी इस पे बाचीत होती रहनी चाहिए ताकि इस बात को जादा जादा डिसकरिज किया जाए, इसके जितने जादा खतरनाक असरात, ना सिरफ उस इनसान पे, उसके आसपास के लोगों पे, सुसाइटी पे, इसके जो नेगिटिव असरात होते हैं, उनके बारे में भी बात जरूर होनी चाहिए, मेरी आपकी बाते चलती रहेंगी, नाज़ीन इस वक्त मौका है कि हम आउडियन्स से एक और सवाल लें, मेरा नाम काशिफ है, मेरा तालू के यार पिचर्स है, मेरा क्वेशन ये है, कि नशबास की मजभी हैसित क्या है, और मजभ नशबास को किस नजर से देखता है? जहां हम मौशरती तोर पर उसके नुकसान देखते हैं, और उस नशबास का जो मौशरती रुटबा है, वो बिलकुल ही गिर जाता है, इवन कि वह अपने माँ बाप की नजरों में गिर जाता है, मौशरे के साथ जो उसके यार दोस्त हैं, वो साथ छोड़ जाते हैं, अज उसकी नजरे इतनी पाक हैं को बदी को गवारा ही नहीं करती हैं, देखी नहीं सकती हैं, और इशाद हुआ है कि एक कैटेगरी और एक लोगों की ने कैटेगरी बियान की गई है, नशबास, जूट बोलने वाले, दंगा अफसाद करने वाले, और आखर में लिखा हुए श लेकिन इनसान खुदा की बादशाहिम के लिए भी रिजेक्टेड हो जाए, और वो भी इस लाइक ना ठहरे कि वो खुदा की पाक बारगाव में दाखल हो सकते हैं, तो इससे बड़ा लास क्या सकता है, इसका मतलब यह है कि वो अबदी आग में जलता रहेगा, जहन्म की प्याग की तरफ हो जाएगा, और वो वहाँ जलता रहेगा, उसका नुकसान उसका तो कोई अजाला ही नहीं, जमीन पर तो फिर भी अजाला हो सकता है, अदारे खुले हुए हैं कि चलो वहाँ भेज दें तो फो रो ड्रग एडिक्शन छोड़ देगा, ठीक हो जाएगा, अगर ऐसी हालत में उसका इंतिकाल हो जाए, तो फिर तो उसके लिए कोई सुदरने की, समरने की जग़ नहीं रहे, मौका ही नहीं रहे, फिर तो वो सीधा जहन्मी है, खुदा की बादशाही में तो उसके लिए पहले इर्शाद होगा कि उसका कोई मकाम नहीं, उस ऐसे श उसको फिर पसंद नहीं आता, उसको अच्छा नहीं लगता है कि वो ऐसी जगों पर जाए उसका माइंड खुद ही रडी नहीं होता, नशा करने वालों की ये भी एक अलामत है कि वो बदबू वाले कपड़े पसंद करता है, उसको स्मेल आती रहनी चाहिए, वो अच्छी ह ये बुरी होँ, यह नशे के एक पहचान है, नशा करने वाले के निए एक पहचान है, वो नहाना पसंद नहीं करता, नहाता नहीं, कपड़े जैसे भी हैं, गंदे मंधे उनहीं पैन लेता है, क्योंकि उसमें से निकलने वाली स्मेल उसको अच्छी लगती है, आम इंसान नॉमल शिक्स को तो बुरी लगती। वो चाहता है कि नहाए, वो चाहता है कि कपड़े दोए और कपड़ों में से किसी किसी में स्मेल ना है। लेकि नशा करने वाले की ये एक अलामत है, एक साइन है कि वो ऐसे कपड़े पसंद करता है। तो वो गोया कि अबादत खाने में जाना तो वो तो तकाज़े हैं उसका, अबादत खाने में जाना है तो जहनी तो पर पाकीज़गी के हालत में जाना है, अबादत खाने जाना है तो लिबास के तो पाकीज़गी के हालत में जाना है, अबादत खाने जाना है तो पूरे अबाद खाने में तो फिर लोग उसको एकसेप्टी नहीं करते। चर्च लीडर्शिप, मस्ज़ित की लीडर्शिप उसको इस बात की अजाद नहीं देते हैं वो खुद कहते हैं कि जाएए प्लीज आप घर जाएं, आप इस हालत में नहीं हैं आप अबाद खाने में श्रीक हो सकें, तो गोया कि मजभी तो पर तो वो फिर कहीं कर भी नहीं रहता है ना खुदा की नजर में मकबूल ठहरता है, ना इनसान की नजर में मकबूल ठहरता है तो उसका क्या status रहे गे? ना यहां मकबूल है ना वहां मकबूल होगा. तो इसलिए इस लानत से बचना ही जरूरी है और किसी भी शख्स के इस सालत से निकलने में जो मैं करदार अदा कर सकते तो मुझे करना चाहिए जो टीवी करदार अदा कर सकता है वो टीवी को करना चाहिए जो पेरन्स कर सकते हैं पेरन्स करें जो बज़र्ग कर सकते हैं बज़र्ग करें चुंकि एक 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 इनसान की कीमत जो है वो खुदा के दूर उसकी नजर में गिरां कदर है वेरी मच वैलिवेडल हर इनसान खुदा की नजर में गिरां कदर है गिरां कदर यनि इतना कीमती कि जिसकी कीमत नहीं दी जा सकती उसे कहते हैं गिरां कदर इनसान की वैलियू खुदा की नजर में बहुत जदा है तो पसंद कर तो खुदा ने अंबिया क्यों भेजे थे इस में हम पड़ते हैं, वो दो खुद भंदबस करता है कि इनसान सही रास्ते पर है, सीदे रास्ते पर, नashah की खराबी यह कि वो बिल्कुल उसको ट्रैक से उतार देता है, ना फिर घर का रहता है, ना इधर का रहा ना इधर का रहा. बिल्कुल सही का प्रॉफेसर साभ आपने कि ना पिर वो घर के रहता है ना घाट कर रहता है फिर दिल दुखी हो रहा है फिर दिल भर रहा है और हम सब को आंखे खुली रखनी चाहिए इस सारी बात पर अपने आंज़ पास, अपने फैमिली में, अपने बच्चों पे, अजीजों पे, सब का ख्याल रखना चाहिए प्रोफेसर साथ, ये और्डियनसी की तरफ से क्वेस्चन आया है ये उनी का दियावा सवाल है कि वो कौन से सिम्टम्स होते हैं या वो कौन सी ऐसी बाते हैं जिनके बारे में हमें अलर्ट रहना चाहिए या जिनके बारे में हमें ख्याल रखना चाहिए जिससे हमें ये अंदाजा हो कि हमारा बच्चा या बच्ची या हमारे आस परोस में ये जो लोग हैं ये खुदानाख्वास्ता ये नशे की लानत में मुब्तला हो गए हैं या उस तरफ को बढ़ रहे हैं कोई ऐसे सिम्टम्स होते हैं जिससे हमें ये आईडिया हो सके या गैस कर सके हम लोग या हम उसको रोक सके और हम वहीं पे कोई भी जो भी प्रिकॉशन्स ली जा सकती है या जो कंट्रोल किया जा सकते हैं वो किस तरह कर सकते हैं इसके की सिम्टम्स हैं जिससे माँ बाप असाथजा और दीगर जो लोग है वो असानी से उसको डाइगनोज कर सकते हैं पहचान सकते हैं इंसानी जिंदगी बड़ी रेगुलर बेसस पे चलती है, इसके पास एक पैटर्न है, एक रेगुलरिटी है, लाइक जो स्टूडेंट्स हैं, जो घर वाले काम काज पर जाते हैं, हर एक रेगुलरिटी होता है, इतने मज़े उठेंगे तो तब कहीं जाके अपने काम पर वक्त पर पहुंच सके, तो नशा करने वाले का पहला सिम्टम या पहला साइन तो यह है, उसमें अचा नशे की हालत में आपकी जो नींद है वो बढ़ जाते है, नींद बढ़ जाती है, काहली आजाती है, सुस्ती आजाती है, वो जो नैचरल सिस्टम होता है वो जो स्लो डांग होता है, लिथार्जिक से हो जाता है, तो वो एक साइन असका, नमबर टू, उसको डेटो लाइव से कोई इंट्रेस्ट नहीं रहता है उसको अपने वरना नॉमल निसान तो शीषे के सामने खड़ा होता है अपने बाल बनाता है अपने आपको सौहारता है, मेकप करता है आप नोट किजिएगा नशा करने वालों को मेकप से कोई दिल्चस्पी नहीं अपने आप पे जिस्मानी और जिजबाती हालत होती है, वो गैर मुरही होती है, वो नॉमल नहीं रहती है, वो इतने गुसे में आता है, कि तोड़ फोड़ करने लगता है, यहां मारपीट करने लगता है, घरवालों से पैसे मांगे, घरवाले पैसे नहीं देंगे, तो वो बिलकुल उस मार अपने जोड़ की चीज ही छोड़ी करते है तो घर से चीजे गाएब होने लगए तो समझ जाए एलिर्ट जाए अलिर्ट हो जाए यह मेरे घर मेन कोई ऐसा शक्स है तो उसको पहचानने में लेगी तो एक दिली करता है काम काज पर जाएं, अपने आफिस में जाएं तो उसके काम की रिफ़तार में बिलकुल सुस्ती आ गई है, जो काम वो एक दिन में पूरे करता था, अब नशे में आ गया तो वो काम उतने पूरे नहीं कर सकता, यह उसमें फर्क आ गया, कपड़ों के मैंने पहले बात की है, क वो कपड़े दोना पसंद नहीं करता, वो जहां समेल आती है, वहां खड़ा होना पसंद करेगा, नशेवालों को देखिए, उनके डेरे जहने बिलकुल वहां पर है, जहां शेयर का कुड़ा करकड़ जम होता है, उसके करीव पर ही रहना पसंद करेए, उसको मैं और आप अबू कहेंगे हां, लेकन वो उसके करीव रहना पसंद करते हैं, उनको चेंज जाए, घर छोड़ देते हैं, घर जैसी सहूलत दुनिया में कहीं भी चला जाए, इंसान अपनी घर जैसा सकून कहीं नहीं मिलता, कितने आला दर्जे कि बड़े फाइव स्टार होटल में जा अबास घर में रहना पसंद नहीं करते हैं, उनको अपनी मैफल अपने जैसे दोस्तों के मैफल अच्छी लगते हैं, तो यह वो साइन्स हैं, जो पर इस बात की निशानदे ही करते हैं, कि अब यह लड़का यह लड़की नशाबाजी की लानत का शकार हो गया है, बिलकुल और बहुत काम की बाते बताएं, नाजजीन मेरा ख्याल है कि मुझे यह इंस्ट्रक्शन आपको प्रोफेसर साब से यह क्वेस्टन देने से पहले करनी जाये थी, कि आप अपनी नोट बुक लेके बठें, और यह पॉइंस को लिखें, लेकिन आप प्रोग्रेम के करीब करीब देख रहे हैं, हमने रिसर्च को शेयर किया किस तरह 700 लोग रोजाना किसी ना किसी नशे की रिलेटेड वजा से मौत का शिकार हो रहे हैं, किस तरह 40,000 एवरी यह ड्रग यूजर्स जो हैं वो पाकिस्तान में बढ़ रहे हैं, तो प्लीज, यह प्रोग्राम हम ने आप ही के लिए किया है, और इसलिए किया है कि हम अपना शेयर जरूर कर सकें इस अवेरनेस को फेलाने के लिए और इसको रोकने के लिए, तो इसको नोट डाउन जरूर कीजएगा और जरूर नजर रखें अपने आस पास, अगर आपको कहीं पे भी कुछ ऐसा लगता ह तो आप उसके बारे में ज़रूर कुछ करें. सर, एक आखरी सवाल हम audience से ले लें. बड़ी खुशी होगी, पुछिए. नाजीन, audience से हम एक question लेंगी और. क्या महबत का भी नशा होता है? और जब इनसान महबत में नकाम होता है, तो वो किस नशे की तरफ माइल होता है? महबत तो एक natural tendency है. फितरत इसकी खुद नमूना फराहम करती है. खुदा खुद महबत है. और उसकी महबत को तो हम मजबी नकता नजर से देखें, तो वो तो सलीब तक ले जाता है. उसकी महबत की क्या बात है, क्या हाद़म उसकी मकरर कर सकते हैं? सबसे बड़ी बात तो यह है कि खुदा खुद इनसान से बड़ा प्यार करता है. और फिर खुदा तवक्व करता है कि इनसान मेरा जिसको मैं बड़ी अपनी शभी पर बनाया, अपने जैसा बनाया, उससे प्यार करता है. तो वो हम सeg उसी प्यार की, उसी मोहब्ट की पुखब कि तुक्क करते है तो चुंकि खुदा ने हमारे अंदर प्यार महुबध की स्पिरिट रखी है तो ये कुदूर्ती है, ये बुरी चीज नहीं है, ये खुदूर्ती है अगर इन्सान के अंदर महबत ना हो तो ये दुनिया ये बड़ी खाली खाली लगे ठीक है खुदा ने इस जजबे को पैदा करके फिर उसके अंदर जो दूसरी चीज़े एड़ कर दी कि आरत और मर्द को एक बना दिया मिया बीवी बना दिया फिर खांदान बने फिर आगे दुनिया बनी अगर ये महबत के जजबा ना होता तो शायद दुनिया का भी वजूद ना होता लेकिन जिस महबत के आप बात कर रहे हैं नौजवान लड़के लड़की जैसे करते हैं तो वो भी एक उदूरती है इन्सान रह नहीं सकता इन्सान की बात करते हैं जानवर भी करते हैं पर इन्सान की तो बड़ी वाज़ तो पर ये मिसाल होती है तो अब उसको भी उसकी भी कियूद और हदूद हैं उसकी लिमिटेशन दर उसकी भी हर चीज़ कैद में कियूद में अच्छी लगती है किसी भी जगा आपको अपने किसी भी प्यारे की रूटीन में या उसकी किसी भी आदत में इर्रेगिलरिटी दिखती है तो उसको जरूर आप गोर करें आप इलर्ट रहें आप कोशिश करें कि आपके अपने प्यारों में से कोई भी ऐसा ना हो जो इस लानत का शिकार हो ख्याल रखें, अपना आप बहुत, अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें स्क्रीन पर इसकता आपको हमारा एड्रेस, हमारे कांटेक नंबर्स दिख रहे होंगे जरूर हमसे राप्ते में रहें, जरूर अपने टॉपिक्स हमें सेंड करें, जरूर अपने सवालात हमसे शेर करें मिलेंगे आपसे अगले प्रोग्राम में, प्रोग्राम दुराहा में जरूर में